नमस्कार दोस्तों, देश भर में भारत रोड्स और Highways connectivity को तो बढ़ा ही रहा है, साथ ही साथ भारत कई सारे ऐसे परियोजना पर काम कर रहा है जो देश की सड़कों को विदेशों से जोड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, कई दिनों से चर्चे में है एक ऐसा highway project जो भारत की सड़कों को Thailand से जोड़ेगी। देश का former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee ji का यह सपना था कि भारत से Bangkok तक एक highway project बनाया जाए। दोस्तों, वाजपेयी जी का यह सपना आने वाले तीन से चार साल में पूरा होने जा रहा है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे India-Myanmar-Thailand Trilateral Highway project के बारे में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए। दोस्तों, वैसे तो Thailand जाने के लिए लोग फ्लाइट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है आने वाले कुछ सालों में आप अपने bike और गाड़ी चलाकर बाई रोड Thailand जा सकोगे? और ये सब कुछ मुमकिन होगा Kolkata Bangkok highway project का बन जाने से। दोस्तों, ये highway Bangkok से शुरू होगा और Myanmar होते हुए India में Kolkata से कनेक्ट होगा। दोस्तों, ये highway Thailand में सुखोथाई और माइसोत, Myanmar में यांगोन, मांडले, Kalewa और तामू जैसे सिटी को जोड़ेगा। और दोस्तों, भारत में ये highway मणिपुर के मोरे, नागालैंड में कोहिमा, असम में गुवाहाटी और वेस्ट बंगाल में सिलीगुड़ी श्रीरामपुर होते हुए ये highway Kolkata से कनेक्ट करेगा। दोस्तों, India ने ही multilateral trade को बूस्ट करने के लिए Kolkata से Bangkok तक का highway project की पहल की थी। 2800 किलोमीटर लंबा ये highway का ज़्यादातर हिस्सा भारत में होगा और इस highway का सबसे छोटा हिस्सा Thailand में होगा। दोस्तों, इस highway project का ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन वर्क India और Thailand में कंप्लीट कर दिया गया है, लेकिन Myanmar में Kalewa और Yar Gyi के बीच 121.8 किलोमीटर का हिस्से को चार लेन में अपग्रेड करने में टाइम लग रहा है। बताया जा रहा है आने वाले दो से तीन सालों में इसे कंप्लीट कर दिया जाएगा। उसके बाद 2027 तक Thailand से भारत तक का ये highway project को आम जनता के लिए खोल दिया जाएगा। दोस्तों, भारत और Thailand के बीच एक डायरेक्ट रोड लिंक होने से गुड्स और commodities कॉस्ट को काफ़ी हद तक कम किया जा सकेगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।